तुम जानते हो कि Article 370 ने एक हफते के अंदर 38 करोड रुपे कमा चुकी है और अपने बजट को क्रॉस करके ये प्रॉफिट में जा चुकी है इसके competition में एक movie आई थी crack करके जिसने एक हफते के अंदर सिफ 12 करोड कमाए है इस तीन गुना कम और देखा जाए कि इस movie के flop होने का कारण क्या है देखो entertain के नाम पे इस movie ने क्या दिखाया थोड़ा action थोड़ा नूर आफते क्या बम बस लेकिन वही पर Article 370 ने हमें action भी दिखाया है value भी provide करी और सबसे बड़ी अबात कि इस movie ने educate किया है उन लोगों को जिनको नहीं पताता इस चीज के बारे में और जिस वज़े से इसने अपने competitor से तीन गुना जादा कमाए है तुम्हें का लगता है